हमने अपने पिछले kitchen DIY में कुछ boxes को recreate किया था, कुछ कांच की glasses को recreate किया था, कुछ pepper salt के dispenser boxes को recreate किया था, तो अगर आपको इन में से किसे भी चीज का DIY चाहिए, तो आप ज़रूर इसको देखे वीडियो को और ज़ादा से ज़ादा लाइक करिए. हम हमारी kitchen को organize करने के लिए बहुत तरह की tray का boxes का यूज करते हैं, आज हम हमारे simple DIY में दिखेंगे कि हम इन boxes को इन trays को घर पे कैसे बना सकते हैं, हम इन ज़ादा खर्च नहीं करना पड़ेगा, तो इसको ज़रूर देखिए, end तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि end में आपके लिए एक surprise है. तो आएए, start करते हैं आज का अपना वीडियो. तो ये मैंने एक cardboard का box लिया है, जिसका मैंने उपर का cap जो ढखकन है वो काट दिया है, क्योंकि हमें आज इसके base की ही ज़रूरत है. हम बनाने वाले हैं इससे एक tray, तो इसके लिए मैंने इसको cover करने के लिए लिया है, ये एक cover का piece, जो की मेरे पास leftover था, इससे बनाया था हमने अपना trunk का cover, अगर आपको उसका DIY चाहिए, तो मैं a link description box में दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं. तो इस तरह हम उसको एकदम correct pieces में cut कर लेंगे, क्योंकि वो leftover piece था, तो जो इसमें से uneven pieces हैं, जो extra pieces हैं, हम उसे cut कर देंगे, और जो एकदम सही piece होंगे, उसे हम use करेंगे. तो इस तरह से हम अपने इस box को cover कर देंगे, इस lace की तरफ से, और अंदर थोड़ा सा extra material रखेंगे, जिससे इसकी अंदर की edges भी finish हो जाएं. हम इसको पूरा अच्छे से cover कर देंगे, जिससे कहीं से भी ये पता नहीं चलेगा, कि ये एक cardboard का box है. तो इस तरह से हम glue gun की help से इसको fix कर देंगे. ये cover जो मैंने use किया है, इसके अंदर एक पतली सी cellulose की lining है, तो ये काफी अच्छा finish देता है, और ये काफी अच्छे से fix भी हो जाता है. तो आप इसका use कर सकते हैं, और अगर आपके पास simple plastic lining का, या single layer का cover है, तो आप उसको भी easily use कर सकते हैं. अगर आप single layer की plastic cover का use कर रहे हैं, तो ध्यान रखे कि जब आप glue gun का use करें, तो जादा glue gun use ना करें, क्योंकि plastic glue gun से कभी-कभी जल भी जाता है. तो इस तरह से हम इसको पूरा base cover कर देंगे, और ये पूरी tray हमारी तयार हो जाएगी. तो ये हमारी tray तयार है, अब हम इसमें देंगे एक base का cover. तो ये है एक anti-slip cover, जो अक्सर हम अपनी almारियों में लगाते हैं, अपनी कांच की crockery के नीचे ये use करते हैं, ताकि वो slip ना हो. तो इसको मैं इस tray में लगा दूँगी, ताकि अगर इस tray में आप कोई भी crockery लगाएं, तो वो slip ना हो. तो अब next हमारा ये item है, ये है एक paper napkin holder. ये एकसर हम kitchen में use करते हैं, और अगर आपको भी ऐसा hanging बनाना है, तो आप easily बना सकते हैं. इसके लिए मैंने इसके base में चार hole कर दिये हैं, और उसमें से ये plastic की wire cross कर रही हूँ, तो इसकी hanging के लिए ये काम आएगी, और plastic की ये wire काफी strong होती है, थोड़ा heavy material भी इसके आप load कर सकते हैं, तो इस तरह से मैंने इसको pass through कर दिया है, दोनों hole से, और दोनों तरफ से मैं इसी तरह करूँगी, और ये अच्छे से हमारी hanging तयार हो जाएगी, हम इसके अंदर से जो stick pass करेंगे, उसको हम hold करने के लिए, उसको stop करने के लिए एक stopper बनाएंगे, तो इस तरह से cardboard का मैंने एक circle काट कर लिया है, और उसके उपर मैंने glue gun डाल दिया है, और जब ये सूख जाएगा, तो इसके उपर मैंने ये color कर दिया है, तो ये हमारा stopper बन गया है, अब हम इसको भी cover कर देंगे, जैसे हमने अपनी tray को cover किया था, हम same material का use करेंगे, जो left over हमारा piece था, हम उसी का use करेंगे, तो cover करने से पहले, हम इसमें hole कर देंगे, जहां से हमने वायर डाली है, उन्हीं holes को हम वापस से, इस cover से भी कर देंगे, और इसमें से अपनी wire को निकाल लेंगे, ताकि हमारा आगे का काम easy हो जाए, तो अभी के लिए ये बहुत easy हो जाएगा, और ये बहुत easily निकल गया है, तो अब इसको हमने cover कर दिया है, और जो hole side में से हमने, अपनी stick के लिए किया था, उसको भी हमने निकाल दिया है, तो ये हमारा paper towel napkin holder, कुछ भी कह सकते हैं इसको, ये ready हो गया है, तो अब इसके अंदर हम अपना napkin roll डालके, insert करके दिखेंगे कि ये कैसे लगता है, और ये काम करता भी है या नहीं, तो इस तरह से हम ये stopper लगा देंगे, अब हम कुछ interesting बनाएंगे, तो ये है रजगुले का खाली डबा, तो इसको हम diagonally ऐसे cut कर लेंगे, तो ये cut करने के बाद, देखिए, दो boxes हमारे पास ready हैं, तो इसलिए हम पहले एक part को लेंगे, और ये जो opening है, इसको हम cello tape से cover कर देंगे, ताकि अगर हम इसको कुछ बनाएं, तो ये एक base की तरह, easily हम use कर पाएं, तो इस तरह आप easily ये सब काम कर सकते हैं, इसको finish करने के लिए, पहले मैंने छोटे-छोटे piece लिए हैं उस cover के, और यहां मैंने इसकी edges को finish कर दिया है, और इस तरह से finish करने के बाद, ये जो lace का part है, इसको मैं बाद में चिपका दूँगी, ताकि ये एक overall एक बहुत सुन्दर नैपकिन होलडर बनके तयार होगा, हम इसको multi-purposely use कर सकते हैं, हम इसमें कुछ भी रख सकते हैं, तो ये box हम kitchen में भी use कर सकते हैं, आप अपनी dressing पे भी इसको use कर सकते हैं, अब हम इसके अंदर से इसको cover करेंगे, और जो sides हम बची हैं, वहाँ भी हमने इसको finish कर दिया है, अब बारी आती है, आज के हमारे surprise की, तो आज का surprise है हमारा toilet paper roll, ये एक basic necessity है, और अगर आप market में इनको लेने जाएंगे, आप online इसको order करेंगे, तो ये बहुत costly आते हैं, मैंने भी personally बहुत रोज देखे थे, प्लस मैं एक rented apartment में रहती हूँ, तो वो temporary use के लिए भी नहीं थे, और जो standing हम holders देखते हैं, वो बहुत costly होते हैं, तो मैंने सोचा कि क्यों ना, एक ऐसा idea लेके आया जाए, जो free of cost हो, जिसमें आपका खर्चा भी ना हो, और आप एकदम eco-friendly भी बना सकें, क्योंकि हमने इसमें सारी waste चीजों का use किया है, अब यहाँ इसको cover करने के बाद, हम इसकी जो edges हैं, उनको finish करने के लिए tape का use कर रहे हैं, तो हम simply इसको tape से wrap कर देंगे, और इसकी edges को काट के उसको अंदर fold कर देंगे, तो इस तरह से जो इसकी edges होंगी, वो अच्छे से finish हो जाएंगी, और वो बिल्कुल भी messy नहीं होंगी, और यह लंबे time तक अपनी जगा नहीं छोड़ेंगे, तो इस तरह से आप बहुत easily ये चीज़ें घर पे बना सकते हैं, आप जरूर सोचेंगे, हम घर पे इतनी easily ये चीज़ें बना सकते हैं, तो market में पैसे बरबाद क्यों करें, और प्लस आपकी creativity भी इन चीज़ों को और ज़्यादा खुबसूरत बना देती हैं, तो इस तरह हमने इसको पूरा finish कर दिया है, और अब इसके holes हम निकाल देंगे, जिसमें हम अपनी sticks को insert करेंगे, एक hole में हम इसकी hanging बनाएंगे, तो hanging के लिए मैंने यहाँ पे use किया है, जूट की rope का, आप यहाँ पे plastic rope भी use कर सकते हैं, अगर आपके पास जूट की rope नहीं है, तो यहाँ पे मैंने उसको simply अंदर से insert करके, उपर एक knot लगा दी है, और यह हमारा paper toilet holder भी अच्छे से तयार है, अब यह जो knot लगाई थी हमने, इसके उपर हमने plastic के flowers लगा दिये हैं, decoration के लिए, और यह जो stick है, उसकी edges को भी हमने glue gun से finish कर दिया है, ताकि किसी को hurt ना हो, तो final look देखते हैं अब, चीजे हमने जो बनाई हैं, वो कितनी useful हैं, और कितनी attractive लग रही हैं, कुछ different होता है, तो वो सभी को attract करता है, तो यहाँ मैंने इसका एक और use आपको बताया है, और यह जो napkin holder है, इसे भी आप अलग-अलग तरह से use कर सकते हैं, और यह है हमारा toilet paper holder, तो इसका जो उपर का portion है, वो बहुत ही useful है, इस पे आप अपना phone रख सकते हैं, आप इस पे कोई भी bathroom freshener रख सकते हैं, जैसे मैंने किया है, कैसा लगा आपको मेरा आज का DIY, मुझे जरूर कमेंट करके बताईएगा, और अगर आपके माइन में भी कोई idea है, तो वो भी मुझसे जरूर शेयर करिएगा,